जैसा कि आज हम बताने वाले हैं आपको सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान कौन कौन सी दवाइयाँ सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती हैं, उसका साइड इफ़ेक्ट क्या होता है और उसका डोज क्या होता है और उसका ब्रांड नेम क्या होता है, इन सब के बारे में आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। सिलिंडाफिल टैबलेट जो होता है वो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। दूसरा टैबलेट है ट्रिनिडाविल टैबलेट जो काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है। और अगला टैबलेट है विगोरा, ये भी काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है। अब चलिए एक एक टैबलेट के डिटेल करके जान लेते हैं। पहला टैबलेट हमारा सिलिंडाफिल टैबलेट, इसके बारे में जान लेते हैं। और इसका ब्रांड नेम है Manforce पेनाग्रा और इसको विगोरा भी बोला जाता है। Erectile Dysfunction में काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है। ये एक ऐसी समस्या होती है जब सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं, पेनिस होता है उसमें इरेक्शन नहीं होता है। और दूसरा है पल पल्मोनरी आर्टियल हाइपरटेंशन में उपयोग किया जाता है। जो आर्टी होती है वो हमारे लंग्स और हार्ट में होती है। हमारे आर्टी और लंग में क्या होता है, राइट साइड में ड्रग का यूज़ किया जाता है। पल्मोनरी हाइपरटेंशन यानी हाई बीपी में। इसके हम स्ट्रेंथ की बात करें तो ट्वेंटी फाइव एम जी और हंड्रेड एम जी में आता है। इस टैबलेट का उपयोग खाली पेट करने से काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होता है। सेक्सुअल इंटरकोर्स में आधा घंटा एक घंटा इसके एम जी के हिसाब से इसका ड्यूरेशन रहता है। और अगला टैबलेट है हमारा वेडनाफिल टैबलेट। इस टैबलेट का ब्रांड नेम काफ़ी अच्छा जो है वो बेरी मैक्स होता है और ये बहुत सारे ब्रांड नेम से ये दवा मिलता है। Erectile Dysfunction में इस टैबलेट का उपयोग काफ़ी ज़्यादा किया जाता है इस परेशानी में। सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान इस समस्या में इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है और डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही ये दवा आपको मिलेगा। इस टैबलेट का साइड इफ़ेक्ट जान लीजिए, जैसे चक्कर आना, भूख ना लगना, सिर दर्द होना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगला टैबलेट है हमारा टेडालाफिल टैबलेट। इस टैबलेट का भी काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है। टेडालाफिल टैबलेट इसका ब्रांड नेम है और भी कई ब्रांड नेम से ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। अब जान लेते हैं इसका यूज़ कहाँ कहाँ किया जाता है। पहला है इरेक्शन प्रॉब्लम में इसका उपयोग काफ़ी ज़्यादा किया जाता है और अगर किसी का पेनिस इरेक्शन नहीं हो रहा है तो वहाँ पर भी इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। और इनराल प्रोस्टेट की कंडीशन में भी इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है और पल्मोनरी हाइपरटेंशन में भी इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। इस कंडीशन में ten M G to twenty M G doctor अपने एक्सपीरियंस के अनुसार मरीज की स्थिति और कंडीशन को देखते हुए निर्धारित करता है। यह वीडियो सिर्फ नॉर्मल जानकारी के लिए, अगर आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी तो अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से न लें। यह वीडियो सिर्फ नॉर्मल जानकारी के लिए।